ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपका स्वागत है। झारखंड में तेरह मई को पहले चरण की वोटिंग है, जिसको लेकर झारखंड में दिग्गजों का नामांकन जारी है। जमशेदपुर और Dhanbad सीट पर बीजेपी उम्मीदवारों के नामांकन में पार्टी के बड़े नेता पहुंचे और जीत का दावा किया। Dhanbad लोकसभा सीट से बीजेपी प्रत्याशी ढुल्लू महतो ने अपना नामांकन किया, तो वहीं जमशेदपुर की सीट से बीजेपी के प्रत्याशी विद्युत वरण महतो ने भी अपना नामांकन दाखिल कर दिया। और इस दौरान एनडीए ने सड़क से लेकर मंच तक अपनी ताकत दिखाई।
झारखंड में चुनावी माहौल अब गर्माने लगा है। पहले चरण की वोटिंग 13 मई को होनी है और इसके बाद हर चरण में राज्य की लोकसभा सीटों पर मतदान होगा। नामांकन का दौर तेज हो गया है। हाई प्रोफाइल सीटों पर उम्मीदवारों ने नामांकन किया, जिनमें शामिल है Dhanbad से बीजेपी उम्मीदवार ढुल्लू महतो, जमशेदपुर से बीजेपी प्रत्याशी विद्युत वरण महतो और चतरा से कांग्रेस के कैंडिडेट के एन त्रिपाठी। सबसे पहले बात करते हैं Dhanbad लोकसभा सीट की, जहां मुकाबला है बीजेपी के ढुल्लू महतो और कांग्रेस उम्मीदवार अनुपमा सिंह के बीच। ढुल्लू महतो बाघमारा से विधायक हैं और पहली बार लोकसभा चुनाव लड़ रहे हैं। वहीं अनुपमा सिंह भी पहली बार चुनावी मैदान में हैं। ढुल्लू महतो बाघमारा से लगातार तीन बार विधायक रह चुके हैं। 2009 में ढुल्लू महतो पहली बार जेवीएम के टिकट पर विधायक बने और बाद में बीजेपी में शामिल हो गए। उनके नामांकन में झारखंड बीजेपी अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी भी शामिल हुए और सभी ने दावा किया कि Dhanbad में एक बार फिर बीजेपी की जीत होगी।
हर लोगों के दुख सुख में चट्टान की तरह खड़ा रहेगा और भारतीय जनता पार्टी के विचारधारा को आगे बढ़ाने में अहम भूमिका भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं का रहेगा। भारतीय जनता पार्टी को जिताकर मोदी जी को हाथ को मजबूत करने का काम करेंगे।
क्या आप इस बार इस क्षेत्र से भारतीय जनता पार्टी को जिताना, देश में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को बनाना है और उसके छह महीनों के आते आते फिर से झारखंड में भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व में सरकार बनेगी, तो मैं विश्वास के साथ कह सकता हूं, जो आज यहां गुंडागर्दी कर रहा है Dhanbad की धरती पर, उस गुंडागर्दी को रातों रात समाप्त कर दिया जाएगा।
400 के आंकड़े पार करने का जो एनडीए का लक्ष्य है उसको पूरा करने के लिए Dhanbad का प्रतिनिधित्व करने का एक अवसर की इच्छा और अपेक्षा एक बड़ी जीत की ओर आगे बढ़ने के उम्मीद के साथ हम सभी लोग खड़े।
राज्य की दूसरी हाई प्रोफाइल सीट jamshedpur है, जहां मुकाबला बीजेपी के विद्युत वरण महतो और कांग्रेस के समीर मोहंती के बीच है। इस सीट पर विद्युत वरण महतो दो बार से सांसद हैं, वहीं समीर मोहंती बहरागोड़ा से जेएमएम के विधायक हैं।
विद्युत वरण महतो के नामांकन में केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा के साथ बीजेपी के कई बड़े नेता मौजूद रहे। 2019 के लोकसभा चुनाव में बीजेपी के विद्युत वरण महतो को छह लाख उन्नासी हजार वोट मिले थे, जबकि जेएमएम उम्मीदवार चंपाई सोरेन को तीन लाख सतहत्तर हजार वोट मिले थे। बीजेपी एक बार फिर बड़ी जीत का दावा कर रही है।
गठबंधन कहीं आपको दिखाई देता है क्या? ये ऐसे लोगों का गठबंधन जो भ्रष्टाचार में लिप्त हैं, जिन लोगों ने भ्रष्टाचार किया है, जिनकी पृष्ठभूमि भ्रष्टाचारियों की है, वो एक दूसरे को बचाने के लिए साथ जुटे हैं। ये घमंडियों का गठबंधन निश्चित रूप से जो है वो विफल होगा।
जिस तरह पिछले दस सालों ने देश के यशस्वी प्रधानमंत्री भाई नरेंद्र मोदी के दिशा निर्देश पर पूरा देश में चौमुखी विकास हुआ, इस क्षेत्र भी अछूता नहीं है। रात दिन हम लोग लगे रहे और उनका जो एक सपना है कि अब की बार 400 पार, वो भी पूरा होगा और झारखंड में लगभग सभी सीट हम लोग जीतेंगे।
Dhanbad और jamshedpur में बीजेपी उम्मीदवारों का नामांकन हुआ तो चतरा में कांग्रेस उम्मीदवार के एन त्रिपाठी ने पर्चा भरा। उनका मुकाबला बीजेपी के कालीचरण सिंह से है। 2019 के चुनाव में सुनील सिंह बीजेपी उम्मीदवार थे और तब उन्होंने कांग्रेस के मनोज यादव को पौने चार लाख के बड़े अंतर से हराया था। सुनील सिंह को पांच लाख अट्ठाईस हजार जबकि कांग्रेस के मनोज यादव को डेढ़ लाख वोट मिले थे।
सभी कार्यकर्ता एकजुट हैं और नेता भी हम लोग एकजुट हैं। चट्टानी एकता के साथ हम लोग महागठबंधन प्रत्याशी को भारी मतों से हम लोग जिताने का काम करेंगे।
नामांकन के साथ ही जीत के दावे किए जा रहे हैं। इन तीनों सीटों पर वोटिंग 25 मई को होगी। नेता प्रचार में जुटे हैं और जीत के दावे भी कर रहे हैं, लेकिन जनता का रुख क्या है इसका पता चलेगा 4 जून को, जब चुनाव के नतीजे आएंगे। Bureau report, kashish news.
और सहयोगी रुचि शर्मा इस वक्त हमारे साथ जुड़ गई है। रुचि, देखिए 13 मई को झारखंड में पहले चरण की वोटिंग होनी है, लेकिन इससे पहले 14 की 14 सीट पर जीत का दावा किया जा रहा है, चाहे वो बीजेपी की तरफ से हो या फिर आईएनडीआईए की तरफ से हो। गहमा-गहमी शुरू है, आरोप प्रत्यारोप का दौर जारी है और इस बीच झारखंड का सियासी पारा भी हाई है।
बिल्कुल बिल्कुल। देखिए, झारखंड का सियासी पारा ही नहीं, यहाँ का तापमान भी जो है 42 डिग्री से ऊपर जा रहा है।
जी।
यहाँ कई वीट हीट वेव जो है वो चल रही है। साथ ही साथ जो राजनीतिक तापमान है, यानी कि पॉलिटिकल जो कह सकते हैं राजनीतिक सरगर्मी जो है वो तेज है। और ऐसे में आरोप प्रत्यारोप का दौर तो जारी ही है, साथ ही साथ 14 लोकसभा सीट जीतने के जो दावे हैं वो किए जा रहे हैं, चाहे वो एनडीए के तरफ से हो। बता, बता दें रश्मि कि 2019 उन्नीस में एनडीए ने 12 सीटों पर जीत दर्ज की थी और इस बार कैसे 14 सीट पर एनडीए की जीत हो सके, जीत सुनिश्चित हो सके, इसके लिए लगातार केंद्रीय मंत्री हो या अलग राज्यों के, अन्य राज्यों के जो मुख्यमंत्री हैं उनका आगमन हो रहा है।
जी।
नामांकन के साथ साथ सभा कर रहे हैं और सभा के माध्यम से जनता से ये अपील कर रहे हैं कि फिर से एक बार मोदी के हाथों को मजबूत करें, यानी कि केंद्र में मोदी की सरकार बने और दो हज़ार सैंतालीस में विकसित भारत, विकसित भारत का सपना जो है वो पूरा हो सके। तो ऐसे में मोदी की गारंटी पर विश्वास करने के लिए जो है अनुनय विनय किया जा रहा है। साथ ही साथ इंडिया गठबंधन जो है कई ऐसे मुद्दे को लेकर के जनता के बीच जा रही है, सभा कर रही है, जनसंपर्क करने का कार्य कर रही है। उनका मुख्य मुद्दा है हेमंत सोरेन की गिरफ्तारी का, बेरोजगारी है, महंगाई है, बढ़ता भ्रष्टाचार है, महिला सुरक्षा है, किसान के मुद्दे हैं। इन मुद्दों को लेकर के वो जनता के बीच जा रही है और एक यह कह रही है कि अब हमने मौका दिया है, यानी कि मोदी सरकार को आपने देख लिया, अब एक बार फिर से इंडिया गठबंधन को मौका दे ताकि देश में जो बेरोजगारी बढ़ी है या महंगाई बढ़ी है उसमें लगाम लग सके। लेकिन देखना होगा, चूंकि इंडिया गठबंधन जो है, गठबंधन में कई सारी गांठें आ रही थी, लेकिन अब एकजुटता दिखाने का प्रयास किया जा रहा है। जहां भी नामांकन हो रहे हैं या सभाएं हो रही हैं, वहां पर इंडिया गठबंधन में शामिल सभी दलों के नेता जो हैं वो मुख्य रूप से देखे जा रहे हैं। तो यह दावा है कि इंडिया गठबंधन जो है चौदह सीट पर जीत दर्ज करेगी। वहीं एनडीए का दावा है, एनडीए का कहना है कि कहीं भी कोई टक्कर में नहीं है, चार सौ पार का जो हमारा दावा है वो सत्य साबित होगा।
जी।
लेकिन ये तो चार जून का परिणाम ही बताएगा, क्योंकि जनता ही सर्वोपरि होती है।
बिल्कुल रुचि, चार जून का परिणाम बताएगा, लेकिन इससे पहले जिस तरह से झारखंड में आरोप लगाए जा रहे हैं, जीत का दावा किया जा रहा है, ये बेहद दिलचस्प है। रुचि, आप बने रहिए हमारे साथ, अगली खबर पर भी हम आपसे अपडेट लेंगे। और प्रधानमंत्री के झारखंड दौरे पर तैयारियां तेज हो गई है। प्रशासनिक अधिकारियों को टास्क सौंपा गया है। तीन और चार मई को पीएम का झारखंड दौरा होना है। झारखंड में चुनावी रैलियां प्रधानमंत्री की तरफ से की जाएगी। बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दो दिवसीय दौरे पर तीन मई को झारखंड आ रहे हैं और वे तीन मई को चाईबासा में सभा के बाद शाम में बिरसा मुंडा एयरपोर्ट रांची लौटेंगे और वहां से सड़क मार्ग से वो राजभवन जाएंगे, जहां वो रात्रि विश्राम करेंगे और अगले दिन यानी कि चार मई की सुबह राजभवन से बिरसा मुंडा एयरपोर्ट के लिए सड़क मार्ग से रवाना होंगे और वहां से पलामू के लिए रवाना होंगे। प्रधानमंत्री की सुरक्षा व्यवस्था को लेकर एसपीजी के अधिकारियों के साथ ही साथ रांची पुलिस के अधिकारियों ने मंगलवार को बैठक की। उधर पीएम की सुरक्षा के मद्देनजर बिरसा मुंडा एयरपोर्ट से अरगोड़ा होते हुए राजभवन तक जगह जगह बैरिकेडिंग की जा रही है। सुरक्षा व्यवस्था में करीब एक हजार जवान तैनात किए गए हैं। और सहयोगी रुचि शर्मा हमारे साथ जुड़ी हुई हैं। रुचि, देखिए झारखंड पहुंचने वाले हैं प्रधानमंत्री, लेकिन इससे पहले प्रशासनिक तैयारियां तेज हो गई है पीएम के आगमन को लेकर। तीन और चार मई को पीएम झारखंड में रैली करने जा रहे हैं, क्या जानकारी इस खबर पर?
बिल्कुल बिल्कुल रश्मि, देखिए प्रधानमंत्री का आगमन पहले ही ये तय हो गया था कि उनका दो दिवसीय दौरा होगा, लेकिन वहां से तय नहीं हो पा रहा था, यानी कि तीन एवं चार मई को दो दिवसीय रहेगा या एक दिन का दौरा रहेगा, ये नहीं तय हो पा रहा था।
जी।
लेकिन अब ये फाइनल हो गया कि तीन और चार मई को प्रधानमंत्री झारखंड में रहेंगे और इसके लिए प्रशासनिक व्यवस्था जो है वो पुख्ता की जा रही है। लगातार जो बैठक है प्रशासनिक पदाधिकारियों की वो की जा रही थी। एसपीजी की टीम जो है वो यहाँ पर पहुंची है, सुरक्षा का जायजा ले रही है। वहीं देखिए जब वो बिरसा मुंडा एयरपोर्ट पहुंचेंगे उसके बाद चाईबासा में रैली करने वाले हैं। चाईबासा के बाद वो फिर से पुनः बिरसा मुंडा एयरपोर्ट रांची पहुंचेंगे और वहां से सड़क मार्ग से तो होते हुए राजभवन जाएंगे।
जी।
राजभवन में रात्रि विश्राम करेंगे और चार तारीख को भी उनका पलामू में दौरा होना है, यानी पलामू में दो सभाओं को संबोधित करने वाले हैं। तो ऐसे में भारतीय जनता पार्टी के नेताओं कार्यकर्ताओं में भी खासा उत्साह देखने को मिल रहा है। हालांकि उनकी मांग थी कि जब वो सड़क मार्ग से राजभवन को जाएंगे उस दौरान जो है रोड शो के कार्यक्रम की बातें कही जा रही थी, लेकिन ये अभी तक फाइनल नहीं हो पाया है कि उनका रोड शो होगा या नहीं होगा।
जी।
लेकिन फिलहाल देखिए वो जनता से एनडीए के पक्ष में वोट की अपील करने के लिए, यानी कि चाईबासा से अगर बात करें तो गीता कोड़ा जो कि पहले कांग्रेस में थी, बाद में उन्होंने एनडीए का दामन थामा है, तो ऐसे में उनके पक्ष में वोट की अपील करने वाले हैं। साथ ही साथ पूरे झारखंड।
बिल्कुल रुचि, और ऐसे में देखना होगा कि पीएम जब झारखंड पहुंचते हैं तो मंच से किस तरह से हुंकार भरते हैं और किसका कितना असर देखने को मिलता है। बहुत शुक्रिया रुचि आपका तमाम जानकारी के लिए।